तो आपको बता दें, जो बीएड और बीटीसी वाले बच्चे हैं, उनके लिए ये खुशखबरी भी कही जा सकती है और नहीं भी कही जा सकती है। जो इन्फॉर्मेशन आई है, जो नोटिस निकला हुआ है, इसमें ये कहा जा रहा है कि वे बच्चे जो बीएड में एडमिशन लेने जा रहे हैं, यानी कि वो एडमिशन ले लें और उसके बाद बीएड या बीटीसी में एडमिशन लेने के बाद जब भी यूपी टेट और सी टेट का फॉर्म आएगा, वो भर के अगर उसको क्वालिफाई कर लेते हैं तो वो टीचर के लिए एलिजिबल हो जाएँगे। जबकि पहले ऐसा नहीं रहता था, वो फॉर्म नहीं अप्लाई कर पाते थे। वो लास्ट सेमेस्टर में जब जाते थे तभी अप्लाई करना होता था। लेकिन अब ऐसा रूल ख़त्म हो गया। अब ये एडमिशन लेने के बाद ही क्या कर सकते हैं कि फॉर्म भर के यूपी टेट या सी टेट क्वालिफाई कर लें, एलिजिबल हो जाएँगे। देन इसके बाद जो बात कही जा रही है कि अब जो बीएड या बीटीसी किसी भी सेमेस्टर में जो बच्चे पढ़ रहे हैं वो भी फॉर्म भर के निकाल लें, वो एलिजिबल हो जाएँगे टीचर के लिए। यानी कि अगर भर्ती आती है तो वो फॉर्म भर देंगे। लेकिन ये तो रही खुशखबरी की बात। प्रॉब्लम किसको होगा? प्रॉब्लम उन बच्चों को होगा जो पहले से ऑलरेडी बीटीसी और बीएड करने के बाद यूपी टेट सी टेट दे के बैठे हुए हैं। अब ये बच्चे अपेयरिंग वाले भी दे के आ जाएँगे, भर्ती तो ऑलरेडी आई नहीं रही है और ये भी ऊपर से अब जो अपेयरिंग है और जो एडमिशन लिए हैं ये भी UP TET C TET qualify कर लें तो कितने नंबर में सीट्स होगा पता नहीं। इसीलिए हमने बोला ना कि कुछ के लिए खुशखबरी ज़रूर हो सकता है, लेकिन सबके लिए नहीं। जो बच्चे अभी एडमिशन ले रहे हैं बीटीसी या बीएड के लिए, या फिर वे बच्चे जो ऑलरेडी अपेयरिंग में है, जो कर रहे हैं, उनके लिए खुशखबरी ही है। चलिए, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर लोगों के पास शेयर करिए, जो नए बच्चे हैं उनके पास शेयर करिए, जिससे ये इन्फॉर्मेशन सबको मिल सके। Thank you, thank you for watching my video.